सबसे कीमती चीज पता है क्या है? ये वक्त। सब कुछ मिल सकता है, पर बीता हुआ कल नहीं।
हेलो दोस्तों, मैं हूं मनी और आप देख रहे हैं study mania with money. तो आज ही इस क्लास में हम अल्फ़ाबेट बी के 31 टू 40 idioms करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास। फर्स्ट है दोस्तों ब्रोबीट। ब्रोबीट का मतलब होता है किसी को नीचा दिखाना, टू बुली समवन। जैसे देखा होगा आपने कि कॉलेज में जैसे सीनियर रैगिंग करते हैं, बुली करते हैं, नीचा दिखाते हैं जूनियर को, तो उसे बोलते हैं बुली करना, यानी कि नीचा दिखाना। जैसे कि आपको इस फोटो में दिखाई दे रहा है कि सीनियर जूनियर की रैगिंग कर रहे हैं, तो इसी बोलते हैं दोस्तों बुली करना, नीचा दिखाना। So that is the same idiom, browbeat means to bully someone, किसी को नीचा दिखाना। एग्जाम्पल देखिए, college union always try to browbeat the student opposite to him. मतलब जो भी उनके अपोजिशन में होते हैं उनको ब्रोबीट करने की कोशिश करते हैं, मतलब उनको नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं। So browbeat means to bully someone, यानी कि किसी को नीचा दिखाने की कोशिश करना। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको यह आइटम भी अच्छे से समझा गया होगा। तो चलिए फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट है दोस्तों बैड एग। इसका क्या मतलब होता है? आपने देखा होगा दोस्तों ट्रे में काफ़ी सारे अंडे रखे होते हैं, लेकिन अगर कोई अंडा उनमें से ख़राब हो चुका हो तो क्या कोई वो काम आएगा, आता है आपके? नहीं, बिल्कुल भी नहीं आता। तो जो अंडा ख़राब हो चुका है वो वर्थलेस हो चुका है, यानी कि बिना किसी काम का। So bad egg means a worthless, बिना किसी काम का। एग्जाम्पल देखिए, he comes of a noble family but he himself is a bad egg. मतलब कि वो एक अच्छी फैमिली से आता है परंतु वो खुद जो है ना, मतलब किसी भी काम का नहीं है, वो क्या है, वर्थलेस है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको यह आइटम भी अच्छे से समझ आ गया होगा। तो चलिए फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट है दोस्तों बिसाइड the mark. इसका क्या मतलब होता है दोस्तों? जैसे ये मार्क हो गया और इससे बिसाइड मतलब काम ये करना है बट इससे आप अलग कुछ काम कर रहे हो। काम तो आपको यहाँ पे करना था बट आप काम इधर कर रहे हो, इससे अलग कोई काम कर रहे हो, मतलब रेलिवेंट काम नहीं कर रहे हो आप, इरेलीवेंट काम कर रहे हो। तो इसीलिए बिसाइड द मार्क का मतलब होता है इरेलीवेंट, यानी कि कुछ अलग काम करना। जैसे कि आपको इस फोटो में दिखाया गया है, आपको काम तो यहाँ पे करना है बट आप काम कहाँ कर रहे हो, आप काम यहाँ कर रहे हो, यानी कि जो आपको काम बोला गया आप वो नहीं कर रहे हो, उससे अलग काम कर रहे हो। So beside the mark means irrelevant, यानी कि अलग काम करना, जो आपको बोला गया वो काम नहीं करना, उससे कुछ अलग काम करना। एग्जाम्पल देखिए, nobody agreed with him because he because his argument were beside the mark. Beside the mark means अलग, सबसे अलग। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको यह आइटम भी अच्छे से समझा गया होगा। तो चलिए फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट है दोस्तों बर्न वंस फिंगर्स। इसका क्या मतलब होता है, आप एक बार सोच कर देखिए दोस्तों, अगर कोई आपकी फिंगर्स को आग लगा दे, जलना स्टार्ट हो जाए आपकी फिंगर्स, तो आपको कैसा फील होगा? तो आप मुसीबत में फंस जाओगे। तो इसीलिए बर्न से फिंगर्स मतलब होता है दोस्तों टू गेट इनटू ट्रबल, मतलब मुसीबत में पड़ना। एग्जाम्पल देखिए दोस्तों, those who interfere in the affairs of other often burn their fingers, मतलब फालतू में किसी के बीच में पड़ने का म-, मतलब होता है आप अपनी फिंगर्स को जला रहे हो, अपने आप को ट्रबल में डाल रहे हो, मुसीबत में डाल रहे हो। So burn one's finger means to get into trouble, मतलब अपने आप को मुसीबत में डालना। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको यह आइटम भी अच्छे से समझा गया होगा। तो चलिए फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट है दोस्तों ब्राउन स्टडी। इसका क्या मतलब होता है, आपने काफ़ी बार देखा होगा दोस्तों, आप पढ़ना स्टार्ट करते हो और आपको पढ़ते हुए एक घंटा हो चुका होता है, लेकिन वही पेज खुला रहता है आपकी बुक का, क्योंकि आपका माइंड कहीं और गया हुआ होता है प्लीजेंट थिंग में, मतलब मस्त मस्त चीज़ें सोच रहे होते हो आप कि इस बार मैं छुट्टियों में वहाँ जाऊँगा, मैं ये करूँगा। सो उसको बोलते हैं डे ड्रीमिंग, मतलब दिन में सपने लेना। और आइडम की लैंग्वेज में बोलते हैं brown study. So brown study means day dreaming, दिन में सपने लेना। एग्जाम्पल देखिए दोस्तों, he could not follow the significance of my offer as he was in brown study, मतलब वो तो अपनी अलग ही दुनिया में खोया हुआ था। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको यह आइटम भी अच्छे से समझा गया होगा। तो चलिए फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट की ओर।
नेक्स्ट है दोस्तों बैंक ऑन। इसका क्या मतलब होता है दोस्तों? आपने देखा होगा कोरोना टाइम में और या फिर डीमोनेटाइजेशन हुआ था, नोटबंदी हुई थी, तो सब लोग बैंक पे काफ़ी डिपेंड हो गए थे। तो इसलिए बैंक ऑन का मतलब होता है दोस्तों डिपेंड होना किसी पे। Bank on means depend on, कि किसी के ऊपर डिपेंड होना। एग्जाम्पल देखिए दोस्तों, the rich always bank on money to get things done, कि वो हमेशा मनी पर डिपेंड होते हैं चीज़ें करने के लिए, टू गेट थिंग्स डन। वो कोई काम नहीं करते खुद, छोटा सा भी छोटा काम होता है दोस्तों तो दूसरों पे करवाते हैं रुपए देकर। और जो पुअर होते हैं या फिर जो मिडिल क्लास लोग होते हैं वो खुद करते हैं अपना काम, वो किसी पे डिपेंड नहीं होते। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको यह आइटम भी अच्छे से समझ आ गया होगा। तो चलिए फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट है दोस्तों ब्लेज द ट्रेल, मतलब जो ट्रेल है उसको ब्लेज करना, मतलब आग लगाना या फिर कोई काम स्टार्ट करना। जैसे आपने ओलंपिक वाली मिसाल देखी होगी चलती हुई, so that is blazing the trail. So blaze the trail means to start a movement, किसी मूवमेंट को स्टार्ट करना। एग्जाम्पल देखिए दोस्तों, Gandhi ji blaze the trail of quit India movement in 1942। और 1942 में उन्होंने एक और स्लोगन दिया था जो काफ़ी आपत्तिजनक भी था। आपको याद है दोस्तों क्या था वो? वो था डू और डाई, करो या मरो। बोला जाता था कि ऐसे शांति प्रिय नेता के लिए, गांधी जी तो शांति प्रिय नेता हैं, तो ऐसा स्लोगन देना अच्छा नहीं है उनके लिए, ऐसी वैसी बातें हुई थी। So blaze the trail means to start a movement. उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको यह आइटम भी अच्छे से समझा गया होगा। तो चलिए फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट है दोस्तों bull in a China shop. यहाँ चाइना शॉप का मतलब है चाइनीज आइटम से, और उनके अंदर अगर कोई बुल या बैल घुस जाए तो क्या होगा? तबाही तबाही होगी फिर तो। इस टाइप से जैसे इस फोटो में दिखा रखा है, अगर कोई शॉप के अंदर बैल या बुल घुस जाए तो क्या करेगा दोस्तों? वो तबाही करेगा, ऐसे चीज़ों को तोड़ फोड़ करेगा चीज़ों की। So bull in a China shop means one who causes damage. Example देखिए दोस्तों, the 5 years old boy was like bull in a China shop. बिल्कुल, क्योंकि अगर 5 साल का जो बच्चा है अगर वो किसी खिलौने की शॉप में घुस जाएगा तो फिर तो तोड़ फोड़ मचाना शुरू कर देगा वो। तो bull in a China shop means one who causes damage. उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको यह आइटम भी अच्छे से समझ आ गया होगा। तो चलिए फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट है दोस्तों by the rule of thumb.
बिल्कुल, मतलब प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस होना। By the rule of thumb means according to practical experience. Example देखिए दोस्तों, in older times business was run by the rule of thumb, मतलब पहले रूल ऑफ थंब से ही काम चलता था कि आपको प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस कितना है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको यह आइटम भी अच्छे से समझा गया होगा। तो चलिए फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट है दोस्तों बिग ड्रॉ। ड्रॉ मतलब एकदम आपका मुंह खुला रह जाना। अगर आप कोई इंटरेस्टिंग सी चीज़ को देखते हो तो आपका एकदम से मुंह खुला रह जाता है। So big draw means a huge attraction, कि काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्शन होना। एग्जाम्पल देखिए दोस्तों, the match between India and Pakistan is always a big draw. Big draw मतलब बिल्कुल सब लोग इंडिया और पाकिस्तान के मैच को बेटेड ब्रेथ के साथ देखते हैं। बेटेड ब्रेथ याद आया दोस्तों, मैंने बताया था एंजाइटी में, एक्सपेक्टेंसी में, वो अब क्या होगा इस टाइप से, उसको बोलते हैं दोस्तों बेटेड ब्रेथ। हम इसको दोस्तों ऑलरेडी कर चुके हैं। So big draw means a huge attraction, मतलब काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्शन होना किसी चीज़ के प्रति।
आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आपको ये मेरी क्लास इंटरेस्टिंग और हेल्पफुल लगी होगी। अगर आपको ये मेरी क्लास इंटरेस्टिंग और हेल्पफुल लगी है तो इस क्लास को लाइक और शेयर कर दें, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें ताकि आप इस तरह की अपडेट को बिल्कुल भी मिस ना कर सकें। तो मिलते हैं दोस्तों अपनी नेक्स्ट क्लास में कुछ ऐसे ही न्यू और इंटरेस्टिंग वर्ड्स के साथ। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद दोस्तों।